नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है A to Z learning channel में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं अमीर बनने के simple plan के बारे में। अमीर बनने का ख्वाब हम सबका होता है, लेकिन हम में से काफ़ी लोग एक चीज़ में कमी कर जाते हैं और वो कमी होती है कि हमारा अपना कोई Financial Plan नहीं होता, और अगर प्लान होता है तो हमारा उस पर डिसिप्लिन नहीं होता। तो आज के वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं वही एक simple plan जो आपको अमीर बनने में बहुत मदद करने वाला है। तो चलिए हम चलते हैं अपने इस वीडियो के साथ और बात करते हैं वो कौन सा ऐसा simple plan है जो आप अडॉप्ट कर सकते हैं अपनी लाइफ में और बहुत जल्दी एक अमीर व्यक्ति बन सकते हैं, एक अमीर परिवार बन सकते हैं। सबसे पहला प्रिंसिपल जो होता है किसी भी Financial Plan के लिए वो ये होता है कि आपको जितना जल्दी हो सके शुरू करना चाहिए अपनी सेविंग को, अपनी investment को, अपनी अमीर बनने की जर्नी को। पावर ऑफ कंपाउंडिंग जिसको कहते हैं इंग्लिश में, ये बहुत ही पावरफुल, अ, अ, टूल है और ये सबकी सबसे पहली पहली सीढ़ी होनी चाहिए आगे बढ़ने के लिए। पावर ऑफ कंपाउंडिंग में बेसिकली जो भी पैसा आप सेव करते हैं और उसको इन्वेस्ट करते हैं वो तो आपके लिए काम करता ही रहता है, उसके ऊपर जो इंटरेस्ट मिल रहा है आपको, जो उसके ऊपर इनकम हो रही है, वो भी आपके लिए काम कर रही है लंबे समय के लिए। इसको सिंपल तरीके से अगर मैं समझाऊं तो मैं कहूँगा कि अगर आप एक सिंपल दस हजार रुपये महीना हर साल अपना सेव करें और उसको ऐसी investment में लगाएँ जहां आपको बारह एक परसेंट की रिटर्न मिल जाती है, वो ही अमाउंट दस हजार रुपये महीना अलग रखने से, सेव करने से, इन्वेस्ट करने से ही आप करोड़पति बन सकते हैं। वही पैसा आपका एक करोड़ हो जाएगा बीस साल के अंदर। तो अगर ये शुरुआत आप बीस साल की उम्र में करेंगे तो चालीस साल की उम्र में आप करोड़पति बन सकते हैं। आप यही शुरुआत अगर पच्चीस में करेंगे तो पैंतालीस साल में आप करोड़पति बन सकते हैं। तो ये कोई मुश्किल काम नहीं है, लेकिन हाँ मुश्किल आती है कि डिसिप्लिन, इसमें डिसिप्लिन बहुत जरूरी है। बगैर डिसिप्लिन के आपके सपने अधूरे रह जाएंगे, आपका अमीर बनने का ख्वाब भी पूरा नहीं हो पाएगा। तो अमीर बनने के प्लान के जो अगले स्टेप जो मेरे हैं वो बेसिकली ये है कि जो आपकी इनकम है उस इनकम को तीन पार्ट्स में डिवाइड करने की जरूरत है। पहला पार्ट जो कि आपके लिए मस्ट है, और दूसरा पार्ट जो कि आपकी, अ, आपके लिए इसेंशियल नहीं है, मस्ट नहीं है, लेकिन आप लाइक टू स्पेंड, वो वाला होता है कि आपकी वो वांट्स हैं, उनके बगैर आप जी सकते हैं, लेकिन फिर भी फ्रॉम टाइम टू टाइम अपने आप को खुश रखने के लिए, अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए आप उनमें भी पैसा खर्च करते हैं, अपनी इनकम को खर्च करते हैं। और तीसरी कैटेगरी आती है savings और investment की, जैसा कि हमने इस चार्ट में दिखाया है।
इस चार्ट में आपने देखा होगा कि हम क्या कह रहे हैं कि बेसिकली हम लोगों को ग्रुप कर रहे हैं दो कैटेगरी में। पहली कैटेगरी उन लोगों की है जिन्होंने अभी काम शुरू किया है, चाहे वो जॉब करते हैं या बिजनेस करते हैं, तो पहले पाँच साल जो उनके काम करते हुए होते हैं उसको हम एक कैटेगरी बोल रहे हैं, और जिनको पाँच साल से ज़्यादा हो गए हैं अपने अपने काम में, चाहे वो जॉब है या बिजनेस है, वो हम दूसरी कैटेगरी में बोल रहे हैं। क्योंकि जो Financial Plan हम आपके साथ आगे शेयर करने वाले हैं उसका जो प्रिंसिपल है वो इन दो कैटेगरीज पे अप्लाई होगा। और जैसा हमने ये चार्ट में दिखाया है, पहली कैटेगरी जो अभी अपने पहले पाँच सालों में है काम के इनकम में, उनको 50 25 25 का Financial Plan फॉलो करना चाहिए, और जिनको पाँच साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है उनको 40 20 40 का प्लान फॉलो करना चाहिए। ये 50 25 25 और 40 20 40 क्या है? ये बेसिकली जैसे मैंने बताया कि तीन बकेट्स होती हैं आपके सारे इनकम की। पहली जो एसेंशियल एक्सपेंसेस के लिए है, मस्ट नीड्स हैं जो आपकी। दूसरा जो लाइक्स एंड वांट्स वाली कैटेगरी है जिनके बगैर आप जी सकते हैं लेकिन फिर भी आपको खर्चे करने पड़ते हैं। और तीसरी कैटेगरी है सेविंग एंड investment के लिए। तो जहां हम 50 25 25 की बातें कर रहे हैं वो बेसिकली बातें कर रहे हैं कि 50% of your income will be for needs और 25% होगी आपकी लाइक्स एंड वांट्स के लिए, और बाकी 25% savings और investment में जाएगा। और अगर आप पाँच साल से ज़्यादा के एक्सपीरियंस वाले व्यक्ति हैं तो आपको अपनी नीड्स के लिए अपनी 40% इनकम को खर्च करना चाहिए, लाइक्स के लिए 20% और सेविंग और investment के लिए बाकी बचा हुआ 40% आपको करना चाहिए। चलिए इसको अब हम समझते हैं एक एग्जाम्पल के तरीके से। तो एग्जाम्पल हम लेते हैं कि पहला आदमी जिसने शुरू किया है काम वो अभी zero to five years of experience, मान लिया उनकी इनकम जो है बीस हज़ार रुपये महीने की है। तो बीस हज़ार रुपये की इनकम जैसे हमने यहाँ टेबल में दिखा रहे हैं, ये बीस हज़ार रुपये की इनकम, तो इनके लिए प्रिंसिपल है, प्लान है 50 25 25। तो 50% ऑफ 20 में हुआ दस हज़ार रुपये, ये दस हज़ार रुपये इनकी नीड्स रिलेटेड एक्सपेंसेस के लिए हो गया। फिर उसके बाद 25% पाँच हज़ार रुपये वो इनका हो गया लाइक्स वांट्स के एक्सपेंसेस के लिए। और तीसरी कैटेगरी savings और investment के लिए बाकी बचा हुआ 25% इन्होंने कर लिया। और जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ता है, मान लिया पाँच साल प्लस की एक्सपीरियंस की कैटेगरी में आ गए, क्योंकि आपकी प्रमोशन होगी, इनकम बढ़ेगी, तो आपकी इनकम मान लिया पचास हज़ार रुपये हो गई है, तब इसका 40% आप क्या कहते हैं अपनी नीड्स रिलेटेड एक्सपेंसेस में खर्च कर सकते हैं, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़। तो आप ये देख सकते हैं कि आपका जो अमाउंट जो आपके पास अवेलेबल था अपने नीड रिलेटेड एक्सपेंसेस के, वो भी दस हज़ार से बढ़ के, ये देखिए दस हज़ार था जब बीस हज़ार इनकम थी से बीस हज़ार, तो डबल हो गया है वो अमाउंट, लेकिन परसेंटेज वाइज ये पचास से चालीस आ गया है।
तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप अपने जो खर्चे हैं उसको कंट्रोल करके चलें। आपकी अगर इनकम बढ़ रही है किसी रेट पे तो खर्चों को उतने हिसाब से ना बढ़ने दीजिए, कि अदरवाइज आपके पास सेविंग के लिए पैसा ही नहीं होगा। इसी तरह के लाइक्स के लिए हमने कहा था एक्सपीरियंस आदमी को 20% करना चाहिए, तो 20% और पचास हज़ार, दस हज़ार रुपये यहाँ पे आ गया। और लास्ट ये जो सेविंग और investment के लिए 40% था वो बीस हज़ार रुपये आ गया। तो जैसे जैसे आप एक्सपीरियंस हो जाते हैं, जैसे जैसे आपकी इनकम भी बढ़ती जा रही है, आप ज़्यादा अमाउंट अपनी savings और investment के लिए भी रखें। तो चलिए आप ये समझते हैं कि मस्ट और नीड्स जो पहली कैटेगरी जिसमें हम कह रहे हैं, अगर आप यंगस्टर हैं तो 50% अपनी इनकम का करिए और अगर एक्सपीरियंस है तो 40% कीजिए। तो उसमें क्या आता है? ये पहली पहली बात तो ये मान में रखिए, ये सारे आपके जो इसेंशियल एक्सपेंसेस हैं जिनके बगैर आपका महीना चलेगा नहीं, आपका घर नहीं चलेगा, वो सारे एक्सपेंसेस यहाँ पे आते हैं। तो एग्जाम्पल जैसे हम सब बोलते हैं, वो मनोज कुमार की मूवी है रोटी कपड़ा और मकान। ये रोटी कपड़ा और मकान वाले खर्चे सारे इसमें आते हैं। इसके अलावा आजकल इंटरनेट है, आपके फ़ोन बिल्स हैं, आपके गैस के बिल हैं, आपके बिजली के बिल हैं, वो सब भी यूटिलिटी एक्सपेंसेस जिनको बोलते हैं, वो सब भी बहुत ज़रूरी आपके खर्चे हैं, उनके बगैर आप जी नहीं सकते। और अगर आपका घर जो है आपका, अगर आपका घर आपने परचेज किया हुआ है तो उस पर हो सकता है आपका लोन हो, हो सकता है उस पर ईएमआई जा रही हो। तो अगर आप जिस घर में रह रहे हैं उस घर पे कोई लोन या ईएमआई है उसकी, तो उस ईएमआई को भी आप इंक्लूड कीजिए इसमें। ये आपके मस्ट खर्चों में आता है। एक जो चीज काफी लोग मिस करते हैं मस्ट और नीड्स एक्सपेंसेस में, वो होती है इंश्योरेंस की। ये बहुत जरूरी है। इंश्योरेंस एक्सपेंस जो है आपके लिए एक मस्ट एक्सपेंस है। आपको डे वन से ही अपना प्लान बनाना चाहिए और आपको इसमें ज़्यादा कॉम्प्लेक्स चीज़ें की, की ज़रूरत नहीं है। आपको बहुत ही सिंपल तीन टाइप के इंश्योरेंसेस चाहिए। पहली Lifeinsurance, कि अगर आपको कुछ हो जाता है तो आपके डिपेंडेंट, आपके फैमिली मेंबर को एक लमसम अमाउंट मिल जाए ताकि उनके पास कोई फाइनेंशियल हार्डशिप ना आए जब आप नहीं हैं। और ये चीज़ हमें लेनी चाहिए जितने भी आपके घर में इनकम अर्निंग मेंबर्स हैं। तो अगर आप और आपकी धर्मपत्नी, धर्म पति दोनों क्या कहते हैं कमाते हैं, तो आप दोनों की Lifeinsurance लीजिए, और अगर आप अकेले कमाते हैं तो आप अपनी लाइफ की इंश्योरेंस लीजिए। इसका जो प्रिंसिपल होता है Lifeinsurance का, वो मोटा मोटी ये चलता है कि कम से कम तो 10 time of your annual income, 10 times of your annual income होना चाहिए। अगर आपके पास गुंजाइश है तो इसको 20 टाइम भी कर सकते हैं, जितना ज़्यादा सके कर सकते हैं, आ, लेकिन 10 तो आपके पास होना ही चाहिए। बेसिकली आपके पास 10 साल की जो आपकी एनुअल इनकम की सिक्योरिटी Lifinsurance के थ्रू होनी ही चाहिए।
लेकिन इसको सिंपल इंश्योरेंस को ही लीजिए जो आपको मोटा मोटी नौ हज़ार से दस हज़ार रुपये साल के प्रीमियम पे एक करोड़ तक की इंश्योरेंस मिल जाती है, उस टाइप की इंश्योरेंस आपको लेनी चाहिए। ये जो money बैक प्लान होते हैं, investment प्लान होते हैं, जो इक्विटी को ट्रैकिंग प्लान होते हैं, इन सबसे दूर रहिए, उनमें मत जाइए। Lifeinsurance का पर्पस है आपको Lifeinsurance देना, आप उस पर्पस से ही इंश्योरेंस लीजिए। दूसरी इंश्योरेंस जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है वो Critical Illnessinsurance है। वो आजकल के ज़माने में उम्र के हिसाब से बीमारियाँ नहीं आती। मैं काफ़ी लोगों का सुनता हूँ कि वो 30 साल के थे लेकिन उनको हार्ट की प्रॉब्लम शुरू हो गई, उनको लिवर की प्रॉब्लम शुरू हो गई, उनको किडनी की प्रॉब्लम शुरू हो गई। तो जब इस टाइप की क्रिटिकल इलनेस आती है तो ये काफ़ी सारे खर्चे लाती है और ये खर्चे सिर्फ हॉस्पिटलाइजेशन के नहीं होते, इसमें खर्चे डॉक्टर के कंसल्टेशन के होते हैं, मेडिसिन के होते हैं, डिफरेंट डायग्नोस्टिक टेस्ट के होते हैं। तो इन सब खर्चों को मीट करने के लिए एक प्लान होता है Critical Illnessinsurance, जो महँगा प्लान नहीं है लेकिन बहुत ज़रूरी है लेना। तो उसमें क्या होता है, जितनी भी वैल्यू का आप ये प्लान लेंगे, अगर आपको कोई ऐसी क्रिटिकल इलनेस होती है तो आपको वो लमसम मिल जाएगा जिसको आप यूज़ कर सकते हैं डॉक्टर कंसल्टेशन, मेडिसिन बाइंग में, अपने टेस्ट करवाने के लिए, उन सब चीज़ों के लिए यूज़ कर सकते हैं। कोई क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा। और तीसरा इंश्योरेंस जो बहुत ज़रूरी है सब फैमिली के लिए, सबके लिए, वो है Hospital Insurance. हॉस्पिटलाइजेशन, अब तो पैंडमिक का टाइम है तो आप सब देख ही रहे हैं कि मेडिकल खर्चे काफ़ी ज़्यादा होते हैं और सरकार भी कहाँ तक पहुँचेगी, कितने लोगों को कवर कर पाएगी। तो प्राइवेट अगर हॉस्पिटल आपको जाना पड़ता है किसी भी ट्रीटमेंट के लिए तो खर्चे काफ़ी होते हैं, तो उसके लिए हॉस्पिटलाइजेशन इंश्योरेंस ज़रूर होना चाहिए आपके पास। हमने एक Healthplan पे एक डिटेल वीडियो बनाया हुआ जिसका लिंक मैंने आपको कमेंट्स में दिया हुआ, आप उसको देखिए, उससे पूरा आपको आइडिया लगेगा कि कितनी वैल्यू का हमें हॉस्पिटलाइजेशन इंश्योरेंस या क्रिटिकल इंश्योरेंस लेना चाहिए। तो उससे उम्मीद करता हूँ आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि किस टाइप का इंश्योरेंस आपको लेना चाहिए। अब दूसरी कैटेगरी की बात करते हैं, लाइक्स और वांट्स जो होती हैं हमारी, जो हमारे डिस्क्रिशनरी एक्सपेंसेस होते हैं। बेसिकली वो एक्सपेंसेस जिनके बगैर हम जिंदगी बड़ी कंफर्टेबल जी सकते हैं, उनके होने ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, अगर हम करते हैं उनको एक्सपेंसेस, हमें हमारी कई इच्छाएँ पूरी होती हैं, हमें खुशी मिलती है, वो चीज़ों का फ़ायदा तो होता है, लेकिन उनके बगैर हमारी लाइफ रुकी नहीं होती। अगर ये बात करें, देखिए अगर आपके पास एक स्मार्टफोन बीस हज़ार रुपये वाला है, वो भी अच्छा कॉल करता है, वो भी आपको इंटरनेट एक्सेस देगा, वो भी आपको सारी ऐप देगा, और at the same time Apple का स्मार्टफोन लेंगे तो वो हो सकता है पचास हज़ार रुपये का हो, साठ हज़ार रुपये का हो। तो बीस हज़ार और साठ हज़ार रुपये में यूटिलिटी वाइज कोई खास फर्क नहीं है, लेकिन हाँ, एप्पल का फ़ोन रखने में, अपनी सोशल गैदरिंग में दिखाने में उसका मज़ा ही अलग है।
अगर आपके वो शौक हैं तो वो सारे जो शौक्स होते हैं, वो जो सारे एक्सपेंसेस होते हैं, वो आपके वांट्स में आते हैं, जिनके बगैर आप जी सकते हैं, लेकिन फिर भी टाइम टू टाइम आपका दिल करता है कि उनको खर्चों को भी किया जाए। तो ये खर्चों में आपके आते हैं बेसिकली। अगर आपके पास बेसिक कार है या बेसिक बाइक है तो आपको लगता है यार नहीं, ज़्यादा सीसी वाली बाइक लेनी चाहिए, ज़्यादा बड़ी बाइक लेनी चाहिए, एक्सपेंसिव बाइक लेनी चाहिए। या कार अगर आपके पास बेसिक है तो आपको लगता है यार बड़ी कार लेनी चाहिए जिसमें सारे, इंग्लिश में एक वर्ड आता है बेल्स एंड विसल्स होते हैं, वो वाली कार लेनी चाहिए जिसमें सनरूफ हो, जिसमें सेटनैव हो, जिसमें वॉइस कंट्रोल हो। और आजकल तो मैंने सुना है एक कार ऐसी है जिसमें इंटरनेट कार बोलते हैं उसको। तो उन कारों का भी यूटिलिटी वाइज अगर देखें, एक जगह से दूसरी जगह जाने में कोई खास चेंज नहीं है। हाँ, लेकिन अच्छा लगता है अगर आपको इस टाइप के सुख सुविधाओं वाली कार ही मिल जाए, बाइक मिल जाए। इसी तरीके से फॉरेन हॉलीडेज़, आप काफ़ी लोग काफ़ी लंबे टाइम तक हिंदुस्तान में उनके लिए हॉलीडे होता था, अपनी नानी के घर जाना, मामे के घर जाना, इस टाइप से होता था। लेकिन आजकल वो ज़माने रही है। अब लोकल हॉलीडे जैसे दिल्ली में चलो किसी जगह चले गए या दिल्ली के आसपास किसी शहर में चले गए आप घूमने, अब उनसे भी गुजारा नहीं होता। अब लोग बड़े फैंसी हॉलीडे में जाते हैं, जैसे कि आपका फॉरेन हॉलीडेज़ हुए तो लोग ऐसी जगहों पे जाना पसंद करते हैं। तो वो सब खर्चे जो हैं वो अगेन आपकी वांट्स में आते हैं, जिससे आपको खुशी तो मिलती है, लेकिन एट द सेम टाइम अगर वो खर्चे ना करें तो उसकी वजह से आपकी लाइफ रुकेगी नहीं। तो ये ये चीज़ों को दूसरी कैटेगरी में, तो जिन इन likes and wants related expenses को आप जितना कम कर सकते हैं उतना कीजिए। मैं बोलता हूँ कि अगर आप यंगस्टर हैं तो 25% तक रखिए, क्योंकि आपकी इनकम भी कम होती है। और जब आपके एक्सपीरियंस हैं तो आप 20% तक रख सकते हैं इस खर्चे को। तो कोशिश कीजिए उस लेवल पे बनाने की। अब लास्ट कैटेगरी आती है जो कि बहुत ज़रूरी है, जिससे आपकी सारी प्रॉब्लम अमीर बनने की सॉल्व होंगी, जिसे savings और investment बोलते हैं। चाहे वो आपकी रिटायरमेंट की ज़रूरत हो, चाहे आपके बच्चों की स्कूल की, कॉलेज की फीस की प्रॉब्लम हो, या मैरिजेस की हो, आपकी खुद की शादी की हो, या आपके बच्चों की शादी की हो, या अपने पेरेंटल केयर की बातें हो, ये सारी चीज़ों के लिए आपको पैसा, कॉर्पस, savings चाहिए होंगे। तो वो savings के लिए जितना जल्दी आप शुरू करेंगे उतना बढ़िया होगा। मेरे हिसाब से जो आपका प्लान होना चाहिए उसमें चार चीज़ों की investment, चार चीज़ों में सेविंग बहुत ज़रूरी है। पहली चीज़ कि आपके पास छः महीने से बारह महीने तक की जो भी आपकी इनकम है उतना पैसा आपको कैश में Savingaccount या एफडी में रखना चाहिए, क्योंकि किसी न वजह से अगर आपकी जॉब में या बिजनेस में कोई प्रॉब्लम आती है तो आपके पास बेसिक सिक्योरिटी होनी चाहिए पैसे की, ताकि आपका लाइफस्टाइल में कोई कॉम्प्रोमाइज़ ना आए, आपको कुछ खर्चों में कुछ ज़्यादा जो आपके इसेंशियल खर्चे हैं उसमें आपको कोई दिक्कत ना आए। और आज की डेट में कई बैंक हैं जो आपको बहुत अच्छा इंटरेस्ट देते हैं। अगर आप देखिए S B I, H D F C, I C I C I bank में जाएंगे तो करीब करीब आजकल तीन परसेंट का सेविंग इंटरेस्ट देते हैं। आप इसी को डबल कर सकते हैं इंटरेस्ट इनकम को। अगर आप जाते हैं जैसे कि बंधन बैंक हुआ छः परसेंट इंटरेस्ट देता है, इंडसइंड बैंक हुआ छः परसेंट इंटरेस्ट देता है, आपका आर बी एल बैंक छः परसेंट इंटरेस्ट देता है।
आईडीएफसी फर्स्ट बैंक है जो सात परसेंट का सेविंग बैंक पे इंटरेस्ट देता है। तो आपको ये थोड़ा एक्सप्लोर करके रखना चाहिए ये सारी चीज़ें, क्योंकि अगर आप एक लाख रुपए अपने एचडीएफसी के Savingaccount में रखेंगे वर्सेस आईडीएफसी के फर्स्ट बैंक के Savingaccount में रखेंगे तो उसमें इंटरेस्ट इनकम जो है एचडीएफसी में आपको मिलेगी तीन हज़ार रुपए की साल की, इसमें मिलेगी आपको आईडीएफसी में मिलेगी आपको सात हज़ार रुपए। तो तीन हज़ार से सात हज़ार आपने डबल कर दिए, डबल से भी ज़्यादा कर दी अपनी इंटरेस्ट इनकम। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है जब आप अपने पैसे को इन्वेस्ट करते हैं। दूसरी चीज़, Gold हमारे हिंदुस्तान में हमारी चहेती investment होती है, लेकिन गलती हम करते हैं कि हम ज्वेलरी को एक investment मान के चलते हैं। ज्वेलरी कभी भी investment नहीं है। ज्वेलरी अगर आपको कंज्यूम कंजम्पशन के लिए चाहिए, यूज़ करने के लिए चाहिए तो ज्वेलरी लेनी चाहिए, बिल्कुल लेनी चाहिए। लेकिन अगर आप Gold को investment के तरीके से देख रहे हो तो आपको सॉवरन Gold बॉन्ड से बढ़िया कोई ऑप्शन हिंदुस्तान में आज की डेट में है ही नहीं। इसमें आपको Gold का जो रेट इंक्रीज होता है वो तो पूरा का पूरा मिलता ही है, जैसा ज्वेलरी में मिलता है। इसके ऊपर इसमें कोई मेकिंग चार्जेस नहीं होते। इसके ऊपर इस पर ढाई परसेंट का इंटरेस्ट मिलता है गवर्नमेंट का हर साल का। और लास्ट बट नॉट लीस्ट, इस पे आपको कोई कैपिटल गेन का टैक्स भी नहीं है। जबकि नॉर्मल ज्वेलरी पे अगर आप रखेंगे तो जब भी उसको बेचने जाएँगे तो जो भी गेन होगी उस पर आपको टैक्स देना पड़ेगा। तो Gold में सॉवरन Gold बॉन्ड से बढ़िया कोई ऑप्शन नहीं है। हमारा एक वीडियो है जिसमें हमने smart ways to go to to buy gold पे हमने बात की है, उसका भी हमने लिंक कमेंट में रखा है, आप प्लीज़ उसको रेफर कीजिए, वॉच कीजिए, उससे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तीसरी कैटेगरी investment की जो सेविंग की आती है वो आती है इक्विटी स्टॉक्स में। अब इक्विटी स्टॉक जिसको इंग्लिश में कहते हैं ना, is not everybody's cup of tea, कि इसमें कई लोग घबराते हैं, कई लोगों के पास नॉलेज नहीं है या फिर जनरली वो काफ़ी बैड न्यूज़ सुनते हैं कि मार्केट तो एकदम गिर जाती है तो सारा पैसा लूज हो जाता है। बिल्कुल सही है, इसमें काफ़ी रिस्क होता है, इसलिए जो भी करें आप अपनी पूरी रिसर्च के बाद करें, अपने फाइनेंशियल कंसल्टेंट को कंसल्ट करने के बाद करें। और अगर आपको इक्विटी में अभी भी कंफर्ट नहीं है तो आप Mutual Fund में जा सकते हैं। Mutual fund comparatively risk free है, इसमें आप बैलेंस फंड चूज कर सकते हैं, लार्ज कैपिटल फंड चूज कर सकते हैं जहां पे रिस्क कम होता है, लेकिन रिटर्न 12 से 15% हर साल के साल मिल जाती है Mutual Fund में। तो ये बहुत हाईली रिकमेंडेड है कि आप इसमें कुछ पैसा अपनी सेविंग का इसमें जरूर डालिए। Mutual Fund की लिस्ट गूगल करेंगे तो आप कई वेबसाइट हैं जो लिस्टिंग दे देते हैं कि कौन से बेस्ट रिटर्न वाले Mutual Fund हैं, कौन से टॉप रेटेड Mutual Fund हैं, वो सारी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है। मैं जो वेबसाइट पसंद करता हूँ वो paisabazaar डॉट कॉम है। उसमें डायरेक्ट Mutual Fund का एक सेक्शन है, उसमें जाइए, वो पूरी लिस्ट आपको दे देते हैं कि कौन से फंड ने अच्छी परफॉर्मेंस किया और जो आपको ठीक लगे आप उसको खरीद सकते हैं। और लास्ट वाली जो बकेट है investment की जो होनी चाहिए वो रियल एस्टेट है। रियल एस्टेट में अगेन रियल एस्टेट बहुत ही चहेती investment है हिंदुस्तानियों की।
काफ़ी लोगों ने बहुत पैसा बनाया है इसमें, लेकिन ये जनरली जो होती है बिग टिकट वाली investment होती है, इसके लिए पैसा ज़्यादा चाहिए होता है। तो मेरे हिसाब से आपको शुरुआत करनी चाहिए Saving Account, Gold और Mutual Funds से। जब आपके पास थोड़ा सा कॉर्पस इकट्ठा हो जाए तो आप फिर उस कॉर्पस को यूटिलाइज कर सकते हैं अपनी रियल एस्टेट में। बट रियल एस्टेट आपके पोर्टफोलियो में ज़रूर होनी चाहिए। आ, वो आप रेजिडेंशियल रियल एस्टेट भी कर सकते हैं, कमर्शियल भी कर सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगे। आपने नोटिस किया होगा मैंने investment की बातें तो की हैं, लेकिन मैं आपको ये नहीं बता रहा हूँ कितना अमाउंट इसमें है। वो जो है वो इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल वेरी करता है कि आपको कितना पैसा Gold में डालना चाहिए, कितना स्टॉक में डालना चाहिए, कितना रियल एस्टेट में डालना चाहिए। उसके लिए काफ़ी डिटेल आपको फाइनेंशियल कंसल्टेंट से कंसल्ट करके जो आपके लिए ठीक है वो मिक्स करना चाहिए, लेकिन कुछ ना कुछ पैसा इन चारों चीज़ों में ज़रूर होना चाहिए आपका। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये अमीर बनने का जो Financial Plan की जो ज़रूरत है उस financial plan की, की इंफॉर्मेशन पूरी मिल गई है और आपको आ, समझ आ गया कि आपको क्या चेंजेस लाने हैं, क्या डिसिप्लिन अपनी लाइफ में लाने हैं ताकि आप अमीर बनने की जर्नी आज से ही शुरू कर सकें। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ अपने कमेंट हमें प्रोवाइड कीजिए। अगर आपके कोई सवाल भी हैं तो भी आप कमेंट्स के थ्रू हमें बता सकते हैं। और लास्ट बट not least, अगर आपने अभी भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको हमारे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन इमीडिएटली मिल सकें। So thank you very much for watching हमारा video and good luck with your अमीर बनने की journey. Thank you so much.